तो हमारा चाप्टर नमबर चल रहा है एट उके उसमें हमारा इग्जरसाइज 8.2 अभी चल रहा है ओके हम कोशन लेंगे और इससे पहले होगे थे हमारे कुशन नमबर 1 और 2 ठीक है अभी हम देंगे कुशन नमबर 3 कुशन नमबर 3 में हमको क्या दिया गया है एक हो कुशन नमबर 3 में हमको दिया गया है if tan of a plus b tan of a plus b equals to root 3 and और क्या दिया गया हमको tan of tan of a minus b equals to 1 upon root 3 कि और क्या कंडिशन दिया गया हमको सेमी कॉलन के बाद आपको दिया है and a plus b a plus b की value आपको दी है एक जीरो से greater है जीरो डिग्री से greater है लेकिन less than or equal to 90 दोनों की value आप अगर add करोगे तो less than or equal to 90 ठीक है और क्या दिया गया आपको और सेमी कॉलन है इसका मतलब एंड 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 यह दिया है a is greater than b यह दिया है आपको a is greater than b फिर आपको बोला है find find a and b आपको a और b की values find इस condition में आपको क्या दिया है 10 of a plus b equals to root 3 बोला है 10 of a minus b equals to 1 upon 3 ठीक है a plus b दिया है 90 डिगरी less than or equal to 90 लेकिन greater than equal to greater than 0 डिगरी से और बोला है a is greater than b ठीक है a is greater than b आपको दिया है ठीक है चलो हमको a और b की values find a और b की value find इस चलो हम यह question solve करते है ठीक है question हमको क्या given है given tan of a plus b equals to root 3 given 10 of a plus b equals to root 3 ठीक है इसको हम दे देंगे equation number 1 ओके बट ठीक है बट हमको अगर आप table देखोगे ठीक है आपको यह values पता नहीं root 3 की value कहा आती है आपको पता नहीं ठीक है 10 में root 3 की value कहा आती है आपको पता नहीं ठीक है आपको क्या पता है जितने एंगल्स में ठीक हैं यहां पर क्या करते हैंम स्पल हमारे science वा लिख लेते साइन ढू ठीक है साइन गेना परसे नहीं ठीक है और तो आपको 39 चाहिए ना आपको को आपको कॉस की भी पता होना चाहिए तो आपको यह लिखना पड़ेगा कॉस है आपका वन रूट त्री वाई टू यह सेम इनवर्स कर दोगे वन वाई रूट तू उसके बाद आपका आएगा वन बाई टू इधर वाला पिर यह आएगा जीरो ठीक है अब आपको कहा यहां पर आपन डूट टू आपन टू यहां पर नहीं चाहिए छलो रूट त्री के लिए हमको क्या करना पड़ेगा और आगे जाएगा उटके आगे वाला देखते अब यहां यह आपको रूट मैं चिख्सक्टी क्या हो जाएगा सएटाइस 60 आप कैसा करोगे आपके पास काइसर बचेगा टैन सिक्स्टी पर टी मिलेगा यही चाहिए था तो यह लख लेते यही लिख लेते शुर्ट को अंपो मिला है ठीक है यह लिख लेंगे हैं अलग से और बागी की टैन की वाल्यूस भी लिख लिया अभी हमको और कुछ करना ने पड़ेगा इसम्पन हमारे पास एक टेबल है और वैलूज है उसके अकरडिंग्ली हमको वैलूज यहापे पूट करना पड़ेगा है फिर हमको क्या गिवन है trend 60 की value १ॿ रूटिरी गिवन है बट जीवन धार्ट बट लिए नौ था फिर यह नो दाइट वी नौ धार 1060 10 of 60 degree equals to root 3 ठीक है यह होगा हमारा equation 1 और 2 तो हम यहाँ पर देखो यह root 3 equation 1 और 2 में आप देख सकते हो equation 1 और 2 में देखोगे यहाँ पर भी root 3 है यहाँ पर भी root 3 है दोनों के हो जाएगा तो हमारा equation कैसा बन जाएगा यहां पर ध्यान दो ठीक है हमारा equation बन जाएगा 10 of a plus b 10 of a plus b equals to 10 of 60 तो यहां से हम लिख सकते हैं यहां से हम क्या लिख सकते हैं जो यहां गता है यहां बन गया equation 3 है यह हमको मिला value एक equation मिला a plus b equals to 60 and so और क्या गिवन है हमको देख हुआ हमारा tan a plus b equals to root 3 यह वैल्यू होगी हमारी ठीक है यह वाला भी हमारा यहापर clear हो गया ठीक है यह value हमारा भी clear हो गया अभी हमको यह next वाला दिया 10 of A minus B equals to 1 upon group 3 एल्सो यह जो दिया है वो भी लिट लेत ठीक है एल्सो ओके एल्सो तैन आफ यह मैनस B equals to 1 upon group 3 ठीक है अब हमको टेबल से हम find कर सकते हैं यह 1 upon root 3 आपको मिल रहा है 10 of 30 ठीक है 1 upon root 3 तैन की values में का मिल रहे है तैन की values में आपको मिल रहे है 10 30 ठीक है 10 30 पी आपको value मिल रहे है 1 upon 3 ठीक है बट I can of 30 इकोस to 1 upon root 3 ठीक है किसको मिक्वेशन दे देंगे 4 ठीक है यह हो गया फॉर इक्वेशन यह हो गया 5 ते अरे जैज एकोल होगी मतलब इनकी लो हैन्स हमारे इक्वेशन क्या बन जाएगा एक्वेशन बन जाएगा रैन आफ रिए मैनस बी थान थर्ट इफ टूगे थान थी यहां से क्लिएर लिए धर्थे इंड याव्यंग प्लीज अनिक यहां प्लीज ओड्यों एक अव्यू तो देखो यहां क्या हो जाएगा यहां देख सकते हैं यहां पे आपका एंगल हो गया है अपका एंगल हो जाएगा है अगर 10 a-b यहां पर आपको दिया है इक्वेशन नमबर 3 में आपको क्या दिया है एक्वेशन आपको फोर दिया है एक्वेशन आपको इसे जनरल लिनियर इक्वेशन थीक है यह है लिनियर इक्वेशन इस टाइप में आपको इक्वेशन सौल करना है तो यहां पर अगर हम सिंपल इसको क्या कर देंगे इन दोनों में से वन मैनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा यहां पर मैनस आएगा मैनस मैनस करनी के तो कोई जरूरती नहीं रहे रही हमको यहां पर हमको सिंपल डिरेक्टली मैनस हो रहा है हम क्या करतें यह दोनों को आड़ करने के बाद क्या हो जाएगा देखो यह आपर प्लस दिख रहें सब्सक्राइब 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 इन दोनों में से किसी एक में आपको वाल्यों कुट कर देना है ठीक है कि ज सब्सक्राइब इन इकवेशन त्रीच टीक है इकवेशन 3 में पूट करो चाहिए आप प्रजी 6 में पूट करें हैं तो हम क्या करेंगे थी वैल्यू हमारे बास के ती एप लस बी हर्ट तो इक्वस्टि डिग्री यह हमारा इक्वेशन नबर था तो एक वैल्यू अभी कितनी मिली 45 डिग्री प्लस भी पूस्टो 60 डिग्री ठीक है 45 प्लस भी तो हमारे यह से क्या हो जाएगा यह 45 इदर चला सब्सक्राइब को मिल यहां पे और भी की वैल्यू मिल यहां पे लिए सकते एक वस्टू एक वस्टू 45 डिग्री एंड पी वस्टू 15 डिग्री आपको प्रफॉट कोश्चन समझ में आगया एंसर कैसे पाइंड करना है वह समझ में आगया आपको इसके बाद हम देखते हैं नंबर फोर ठीक है कोश्चन नंबर फोर देखेंगे कोश्चन नंबर फोर बहुत ही आसान है में सब्सक्राइब कोश्चन नंबर फोर फैला हमको दिगे हैं फाइंड प्रू और फ्क्राइब क्या वह लगा फॉट। और बोला है यॉस्टिफाइज है ठीक है true or false बोलना है और उसमें आपको justify भी करना है एक है तो first वाला लेते हैं sin of a plus b equals to sin of a plus sin of b sin of a plus b equals to sin of a plus sin of b ये हमारा equal होगा क्या है ये हमको justify करते हैं ये question के और आप थोड़ा ध्यान से ध्यान लगा के देखें तीक है के आपको क्या करना है एकको है में करते करते की अगर हम करते एक इक वास्टों 60 डिगरी और ब्लस वी क्या हो जाएगा LHS ठीक है LHS क्या हो जाएगी LHS equals to sign of A plus B यह हमारे थी LHS इसमें हम A और B की वैली पूट कर दे तो क्या हो जाएगा sign of A की वैली कितनी हमारे पास 60 degree यह हो जाएगा 60 plus B की वैली हमारे पास है 30 ठीक है तो sign of 90 हो जाएगा Sign of 90 क्या होता है या हमको पता है sign of 90 होता है one sign of 90 होता है one one सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब को मिलती है तो यहाँ पे आप कि एनल रही है लहससी को मिल रही है अभी हम आरे जस्ट में हमारे पास एक्वेशन क्या है आरे जिस्ट में आप देखोगे तो हमारे पास सइब्लस-ठीज ए प्लस-ठीज और यहां ते आक की वहल्लीए हमारे पास 60-डीवेशन टीज्ट कि हमको सब्सक्राइब होता है रूट थर्टी होता है और सब्सक्राइब करेंगे क्या हो जाएगा इनका डिनोमेटर सेम है तो यह होगया है यह हो गया है यह हो गया हमारा फॉल्स हो जाएगा यह हो गया हमारा फॉल्स ओके यह ख्लियर है सभी को यह false कैसे find कि हमने यह हो गया false yes sir okay तो यह आ जाएगा हमारा sign of इसको हम ऐसे भी लिख देंगे आगे ठीक है hence sign of a plus b equals to sign of a plus sign of b actually ऐसा है तो इसको हम ऐसे लिखते है यह false है ठीक है this is false ठीक है यह फिर आपको क्या करना पड़ेगा या फिर आपको करना पड़ेगा या इसा कट कर देंगा इस इसका अगला question लेते हैं ठीक है इसका अगला question हम continue करें ठीक है question number two ठीक है sub question two fourth का sub question two ठीक हम को क्या दिया गया है the value the value of theta the value of sin theta actually sin theta ठीक है the value of sin theta increases as theta increase क्या बोला गया है value of theta increases as sin theta increases ठीक है यह हमको justify करना है ठीक है यह correct यह false यह justify तो हम यह आप देखो कि आप simply इसको देख सकते हो sign की values आपको सभी को पता है ठीक है sign की values क्या होती है साइन जीरो जीरो ठीक है साइन जीरो होता है जीरो साइन 30 होता है साइन 30 होता है वन बाय टू वन बाय टू का में से भी लिख सकते सब्सक्राइब जीरो ठीक है यह और जीरो पाइब पहला तो गया जीरो ठीक है और यह घ्याए और यह जीरो पैंट फाईव जैसे इनका बोलना क्या यह ठीटा इंक्रीज हो रहा है हमें पता है साइट रएव सबीने लेन जी अधिक है तो साइन जीरो की फिलेए जीरो लिख सकते चीज़ां ने यहां जीटा टे की अ कहौत तो इसके पाद आता है साइन फूर्टाइफ ते याता यह तो कि ए तु Wars factor 1 पॉइं सेवन सम्टिंग ठीक है बढ़ते जा रहा है अभी आप देखो कि साइन सिक्स्टी की वैल्यू साइन सिक्स्टी डिगरी की वैल्यू आप अगर देखोंके तो यह रूट त्री वैट तो यह सिंपल हमारा यह क्या हो जाएगा वैंट एट इस ठीक है यह आजाएगा पॉइंट एट इसीग टीक है तो आप यहां से क्लियरली देख सकते हो जिरो पॉइंट फाइव लमसम ले रहा हूं लमसम ले रहा हूं ले रहा हूं 0.76 लेकिन यहां लिखने में 0.1 करती है तो यह आ गया हमारा 0.7 यह 0.8 और हमको पता है साइन 90 की वैलिए आप देखोगे तो आपको वन मिलता है तो यह वैल्यू जगर आप देखोगे ठीक है जैसे कि कि आप यहां देख सकते हो यहां पर देख सकते हो जैसा हम यहां पर 0 है यहां पर देखोगे एंगल तो यह वैल्यू भी आपकी 0.7 से बढ़ी है यहाँ पर आप से पॉइंट और सब्सक्राइब यह वैल्यू बढ़ाते हैं यह जैसे जैसे बढ़ा रहे वैसे वैल्यू भी बढ़ते जाए ठीक है यह होता है साइन के बारे में भी कह सकते हैंस इस ट्रेटमेंट इस ट्रेटमेंट इस ट्रू ठीक है यहां से देख सकते हैं वह लिखना है ठीक है आपको और कोशन दिया गया है सब्कोशन नमबर त्री जो एक सब्कोशन 3Di the value of कि वैल्यू ओ वास्ट स्थेटा कोश्ट इंक्रीजेश आज आज अज टीटा इंक्रीजेश ठीक है हम को यह बता ना है प्रूए यापॉल्स ठीक है तो अब देखो और कॉस्ट ठीक है तो 30 की मैं एक धुर benefici इंजरोगे करते इसको इनवर्स कर तो यह वह जाएगा इधर से इधर आएगा रूट त्री बाइट वह गया वन अपॉन टू फिर उसके बाद आ जाएगा वन बाइटू और वाट ठीक है एव लास्ट में आजएगा जी लास्ट में आएगा जी तो आप यहां से देख सकते हो ठीक है पास जीरो की वैल्यू अ यह आ गया वन यह आ गया 0.86 उसी तरह आम कॉस्ट 45 की वैल्यू में लिखते है वन अपॉन अपॉन रूट टू कों 0.7 सम्टिंग लिखते है ठीक है और इसके बाद क्या आएगा कॉस्ट ओफ थर्टी डिग्री पॉस्ट थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाइट हूर है हॉ सिस्टी आच्छा हमने पहले क्या करने कर लिए काश्ट थर्टी यहां पर हमको देखना चाहिए यह three- spoises ओफाइगा मैं आए घ्र घ्री ओपका 60 की देगरी और लास्ट अंत्यक्तне की वैल्मिया आपके इस जीन हो तो यहां पर नहीं है कि यहां पर 30 डिगरी तो यहां पर 0.86 आप को मिल रही है little तो जैसे जैसे हम आंगल की वैल्यूस बढ़ा रहे हैं यह आपको देख सकते हो यहां पर यहां पर हमारा यह ठीटा इंक्रीज नहीं होता है दिटा नहींुकुल किसी वैल्यू सब्सक्राइट यहांतेomos यहांने पर फोस्ते आउस्यूणा इस इंक्रीजेट सब्सक्राइब्स ओंडा इंक्रीजेिक a यां संसरने और हमारा statement क्या था इंक्रीस ठीक है यह statement किया वाजाएगा फॉल्स हो जाएगा ठीक है यह हो गया हमारा गुशचन नम्बर और फॉर का तो सब्टूरी ठीक है और हमारा आता है कुशिए नम्बर फॉर थीक है इसमें हम देखें कुश्चन नम्बर फॉर फॉर में हमारा हो जाएगा साइन ठीटा इकोज टू कॉस्ट ठीटा साइन्टिटरी को स्टू कॉस्ट्षट थीट प्र और ऊल्ली आफ पॉर एल्ट। आप सोझ voi किता थीकर थीकल हो सकता है थीकर सैन्टिटाइट। ऑल इक keeps नंब सुटिटा और सकता है कब लेकिन ही के फोटीफाइब तो इक्वाल होगा ठीक है इफ टीटा इस फोटीफाइब यह हमारा लेकिन हमको क्या बोला गया है फॉर और वेल्यूस पर इसा होता नहीं है देखेंगे अच्छितर्श पर इस फोटीफाइब आप देखोगे आपको मिलेगी वन अपॉन डूट ठीक है अब उस्सी तरह कोश्वर्टीफाइब यह आप देखोगे तो आपको मिलेगा वान अपॉन ब्लूट ठीक है इस फोट जिटा एंस आप बोल सकते हो या जापर फॉर्टीटा equals to theta equals to 45 degree, this statement is true, ठीक है, this statement is true, but this statement नहीं, sin theta for theta equals to 45 degree, sin theta equals to cos theta, ठीक है, sin theta equals to cos theta, okay, for theta equals to 45 degree, यह एक ही condition हो, ठीक है, but other condition हम ठीक है, 30 को लेके देखते है, 60 को लेके देखेंगे, sin 30 के value होती है, 1 by 2, और cost, cost 30 की value होती है, root 3 by 2, तो यह कही match नहीं हो रहा है, ठीक है, तो यह sin 30 is does not equal to, sin 30 does not equals to cos 30, ठीक है, यहां से हम क्या बल सकते हैं, hence, given statement is false, given statement is false, ठीक है, है, अभी हमारा आ गया last sub question, ठीक है, last वाले sub question में हमको क्या दिया गया है, last वाले sub question में हमको दिया गया है, what a is not defined for a equals to 0, what a is not defined, what a is not defined for a equals to 0 degree, ठीक है, अब देखो, a equals to 0 degree पे हमको cot की value मिलती है कि नहीं वो देखते हैं, ठीक है, तो cot क्या होता है, actually हमारा cot, cot a equals to हमारा क्या हो जाएगा, sin a upon cos a, ठीक है, तो हमको क्या बोला गया है, cot a is not defined for 0 degree, a equals to 0 degree, ठीक है, यहां simple हमारा क्या हो जाएगा, cot 0, यह cot, cot of 0 degree, equals to क्या हो जाएगा, sin of 0 degree upon cos of 0 degree, sorry, cot की value हमारी होती है, यह तो हमने tan का लिख दिया, ठीक है, यह हमने लिख दिया tan का, तो यह होता है, cos of 1 sin, इसका inverse होता है, ठीक है, यह होता है, इसका inverse, यह क्या होता है, cot equals to cos upon, cos a upon sin, ठीक है, cot equals to क्या होता है, cos a upon sin, तो हमने जो लिख दिया था, वो किसका था, tan का था, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर भी उसेम लिखना पड़ेगा, हमको, cos a upon sin, ठीक है, अब आपको यह 0 है, यहाँ पर भी cos a नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, sin 0 हो जाएगा, cos 0 हो जाएगा, तो आप cos 0 और sin 0 की value अगर put करो, cos 0 की value होती होन, और sin 0 की value होती होन, तो आपको यह पता है, maths में anything divided by 0 is not defined, यह क्या होता है, है not defined होता है, यह हो जाएगा not defined, hence यहाँ से हम बोल सकते है, given statement is true, समझ गया है के सभी को यह, यह सर, ओके, तो देखो, अभी हम यहाँ पर हमारा आज का lecture end होता है, ठीक है, हम देखेंगे इसके बाद exercise 8.3 यह अगले lectures में हम start करें, ठीक है, यह अगले lecture में हम start, हखेंगे सर, बिंदा करेंगे समय mínimo तो फिया, यह रखेंगे सबीज़ के समय दो करेंगे साथ, यह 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 आपक्कान चिक्षड़ अगले करेंगे संचन के समया करेंगे।